हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे किचन में। तो आज हम पोहे और आलू का कटलेट बनाने जा रहे हैं, जो कि ये ऊपर से होता है बिल्कुल कुरकुरा और अंदर से होता है नर्म। और इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है, ये दस मिनट में फटाफट बन के तैयार हो जाता है। तो आइए हम शुरू करते हैं। मैंने एक कटोरी लिया है पोहा, मैंने ये लंबे दाने वाले पोहे लिए हैं। आपके पास जो अवेलेबल हो आप वो ले सकते हैं। मैंने दो आलू लिया है, उसे उबाल कर छील लिया है। दो हरी मिर्ची को बारीक काट लिया है। एक बड़ा प्याज को मैंने बारीक काट लिया है। दो टहनी करी पत्ते लिए हैं, इसे भी मैंने बारीक काट लिया है और एक एक बड़ा शिमला मिर्च लिया है, इसे भी मैंने बारीक काट लिया। अब हम चलते हैं अपनी पोहे की ओर। पोहे हम एक बड़े से बॉल में डालेंगे और इसे दो तीन पानी से बढ़िया तरीके से धो लेंगे। ये देखिए, जितनी भी गंदगी है हम अच्छे से धो के इसे छान लेंगे। अब जब तक हमारा पोहा सॉफ्ट होगा तब तक हम आलू को अपने मैश कर लेंगे। ये देखिए, मैशर की मदद से हम अपने आलू को मैश कर लेंगे। आप इसे हाथ से भी मैश कर सकते हैं। इसमें बिल्कुल भी गुठली नहीं होना चाहिए। हम अच्छी तरीके से इसे मैश कर लेंगे। हमारा आलू बिल्कुल अच्छी तरह से मैश हो चुका है। अब हम अपने सारे सारे पोहे इसमें डाल देंगे। ये देखिए, पोहा हमारा कितने अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो चुका है। सारे पोहे हम इसमें ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब हम इसमें अपनी कटी हुई प्याज को डाल देंगे। साथ ही एक शिमला मिर्च जो काट के रखा था, हरी मिर्ची, करी पत्ता करी पत्ता की जगह आप धनिया पत्ते का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही इसमें डालें स्वाद अनुसार नमक। नमक आप अपने टेस्ट अनुसार डालें। मसालों में मैंने डाला है थोड़ा सा हल्दी, साथ ही मिर्चा मिर्चा भी आप अपने टेस्ट अनुसार डालें। आधा चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच चाट मसाला। अब हम इसे बढ़िया तरीके से मैश कर लेंगे। बिल्कुल हाथों से दबा दबा के हमें इसे मैश करना है। इसमें सारे मसाले, सारा आलू बढ़िया तरीके से घुल मिल जाना चाहिए। ये देखिए, हमारा बिल्कुल कटलेट का बैटर बिल्कुल बन के तैयार हो चुका है। अब हम इसके छोटे छोटे टिक्की बना लेंगे। आपको कैसा शेप देना है वो आप अपने अनुसार दें। इसी तरह हम सारे टिक्की बना के हम अपना तैयार कर लेंगे। तो हमने सारे टिक्की बना के ये देखिए, इस तरह से हमने तैयार कर लिया है। ये ये मैंने ब्रेड क्रम लिया है और साथ ही ये मैंने मैदा लिया है। इसे हम बिल्कुल पतला सा डो बनाएंगे। ये हमारे कटलेट को और भी ज़्यादा कुरकुरा बना देगा। ये देखिए, बिल्कुल इस तरह की कंसिस्टेंसी हमें रखनी है। हम क्या करेंगे, अपने कटलेट को मैदे के घोल में डुबाएंगे, फिर ब्रेड क्रम में डुबाएंगे। इसी तरह हम सारे को ऐसा कर लेंगे। मैंने पैन को कर लिया है अच्छी तरीके से गर्म। अब हम अपने सारे कटलेट को एक एक करके इसमें बढ़िया तरीके से डाल देंगे। बिल्कुल तेल के छींटे पड़ने नहीं चाहिए, बिल्कुल आराम से डालें। अब हम इसे दो मिनट तक मीडियम फ्लेम पे एक तरफ बढ़िया तरीके से सिकने देंगे। हम इसे शैलो फ्राई ही करेंगे, आप चाहे तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं। ये देखिए, ये बढ़िया दो मिनट हो गए हैं। लगभग एक तरफ से हमारा कटलेट अच्छे से ब्राउन हो चुका है। तो अब हम इसे बढ़िया तरीके से चम्मच की मदद से धीरे धीरे सारे कटलेट को पलट देंगे और दो मिनट तक दूसरी तरफ भी ऐसे ही ब्राउन इसे होने देंगे। बिल्कुल हमें इसे मीडियम फ्लेम पे रखना है, आँच को बिल्कुल भी तेज़ नहीं करना। अब देखिए, हमारा कटलेट लगभग दोनों तरफ से अच्छी तरीके से ब्राउन हो चुका है। तो एक एक करके हम सबको निकाल देंगे।
अब हमारा ये खाने के लिए बिल्कुल तैयार है। आप इसे कोई भी मेहमान आए, इसे बनाएँ, गर्मा गर्म सर्व करें, वो आपकी तारीफ़ ज़रूर करेंगे। ये देखिए, ये देखने में कितना अच्छा लग रहा है। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you.